अगर आप बराहमी पास हैं, पूलिस में आप भरती होना चाहते हैं, तो सबसे बेश्ट, सबसे अच्छा आपके पास में मौका आने वाला है, उत्तर प्रदेश पूलिस का, जनौरी के फर्ष्ट वीक में आपको बैकेंसी देखने के लिए ये मिल जाएगी, और इसमें हाइ मेल हैं, आप जनरल OVC ESC कंडिडेट हैं, तो आपकी हाइट 150 cm लगेगी, अगर आप ESC कंडिडेट हैं, तो आपकी हाइट अगर मेल हैं तो 160 cm, अगर फिमेल हैं तो 147 cm, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, जो की SSC GD में भरती नहीं हो पाते हैं, कम हाइट की वज़ इसके लिए आपको हम बताना चाहते हैं कि कटाफ इसका हाई जाता है, और इसके लिए आपको पढ़ाई अभी से सुरू करना पड़ेगा, अपनी तैयारी अभी से करना पड़ेगा, अच्छी बुक अभी से लेना पड़ेगा, उत्तर परदेश पुलिस कांश्टेबल भर इसके लिए आपको तीन हजार बहुत परदेशन देखने के मिलेगा, आपको पांस सोल पेपर मिलेगा, इसमें इंपोर्टन कोश्टन दिये गया है, इस बुक में जितने भी इंपोर्टन और जितने भी कठीन कोश्टन हो, उनको बहुत अच्छे सोल्व करके दिखाया गय इसमें आपको उत्तर माला भी देखने के मिल जागा, यह बुक आप ओनलाइन ओपनान दोनों तरीके से प्राप्ति कर सकते हैं, अगर इस बुक के अलावा आप चक्सु पब्लीकेशन का प्रेक्टिस सेट लेकर आप तयारी करते हैं, आप अपनी तयारी बहुत और अभी से लेना पड़ेगा, अगर आप अभी से तयारी अपना कर दें, क्योंकि पीछे अगर आप थोड़ा सा जाएं, तो देखें कि जो उत्तर प्रदेश पुलिस में दरोगा की बेकेंसी आया थी, यह निस्चित लिमिट टाइम में उसका बेकेंसी क्लियर कर दिया गया है, तो यह बेकेंसी जो आ रही है, बहुत फास्ट इसमें कारवाई होगी, और आप जो अगर उसमें तयारी करना चाह रहे हैं, आप भरती होना चाह रहे हैं, अगर अभी से आप तयारी नहीं करेंगे, तो आपके लिए बहुत दिक्कत हो जाएगा, लेकिन पुलिस का बह आपको होना ही चाहिए, किसी भी साइट से, इसमें बहुत अच्छा मौका है, आपके सामने आने वाला है, अगर आप तयारी करते हैं, बहुत सारे बच्चे ये सोचते होंगे, कि हम अधर इस्टेट के हैं, पता नहीं ये बेकेंसी देख पाएंगे, नहीं देख पाएंग कि होते हैं, चाहिए आप 2018 वाला अबच्च देख लें, उसमें बहुत सारे बच्चे भरती होंगे, तो आपको बहुत अच्छा मौका ये मिला है, अब सबसे बड़ी बात ये है कि इसमें एज का छूट मिलेगा, नहीं मिलेगा, ये नोटिपिकेसन आने बाद ही पता लग गया है, पुलिस मौन भरती होने के लिए, तो आप सो बहुत अच्छे से महनत करें, लेकिन एक चीज़ याद रखना है, बिना कुछ किये, जैजैकार नहीं होती, कोशिस करना वालों कभी हार नहीं होती, आप अगर कोशिस कर रहे हैं, तो आपको सफलता जरूर मिलेगी, लेकिन आप अभी से जुट जाएंगे, यह मत इंतजार करें कि बेकिंसी आएगी, उसके बाद हम सुरूर करेंगे, क्योंकि तब तक बहुत ज़्यादा लेट हो जाएगा, हो सकता है कि जैसे ही बेकिंसी आए, एक महीना का टाइम मिलेगा फरम भरने के लिए, और उसके ब होद ही ज्यादा फाइदा मिलेगा